वाला किसान ही अब ये जाग गया है, अपने कानूनों हक की लड़ाई को लड़ना चाहता है, तो मोदी समझ जा, नहीं तो मामोर तरिया भी समझाना चाहा। हाँ।
शक्ति जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। नारी शक्ति जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। महिला
पुलवामा के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
पुलवामा के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
किसान आंदोलन के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
शहीदों तेरे सब।
नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं। तमाम तस्वीरें किसान आंदोलन से जुड़ी हर खबर आप सभी के सामने हम लेकर के आने लग रहे हैं। आप सभी को पता है भाई आज 14 फरवरी है। 14 फरवरी का जो दिन है वो काला दिन के तौर पर पूरा भारत देश इसलिए मनाता है क्योंकि पुलवामा के अंदर जो आतंकी हमला हुआ था वहाँ पर जो हमारे जो सैनिक जो शहीद हुए हैं उसको लेकर के आज फिर जो गांव निडाना के अंदर हमारी टीम पहुंची है। और भाई जो किसान आंदोलन चल रहा है, जो किसानों ने वहां पर जो शहादत दी है भाई उनको भी नमन करते हैं, उनको भी कोटि कोटि नमन करते हैं। भाई गांव की जो चौपाल है यहाँ पर जो महिला पंचायत आज इकट्ठी हुई है और उन्होंने एक निर्णय लिया कि पुलवामा के अंदर जो सैनिक शहीद हुए हैं उनको कोटि कोटि नमन करते हैं। आज उनकी शहादत को याद किया जाएगा। और जो किसान आंदोलन चल रहा है खास तौर पर किसानों को जो शहादत हुई है उनको भी नमन करती है गांव निडाना की ये महिलाएं। सबसे पहले तो सारी ताइया ना राम राम जी। और ठीक ठाक हो ताई? तो क्या कहना चाहेंगे गुड़िया, सबसे पहले आप ही बताइए आज का जो आज इकट्ठी हुई है महिलाएं, इस पंचायत का क्या उद्देश्य है?
इस पंचायत का और कोई उद्देश्य नहीं है। जो कानून बनाए हैं मोदी ने वो सही नहीं है, क्योंकि न तो इससे कि किसान सहमत है, क्योंकि किस- मोदी क्या कर रहा है, कानूनों को थोप रहा है जो ठीक नहीं है। जैसे मैं कोई सौ रुपये दे दे और उन्हें सौ रुपये की कोई जरूरत नहीं है, उस पर ज्यादा जोर करके उस पर थोपेगा तो वो तो ठीक नहीं है। तो उसी प्रकार मोदी क्या कर रहा है, इन काले कानूनों को क्या कर रहा है, किसानों के ऊपर थोप रहा है, जो किसान नहीं है उसे वो ठीक नहीं समझते, इसलिए उनका विरोध कर रहे हैं। तो हम यही चाहते हैं कि किसान इन तीनों काले कानूनों को वापस ले मोदी, और तो तभी किसान उठेंगे। और कितना भी टाइम लग जाए, चाहे साल लगे चाहे दो साल लगे, किसान पीछे नहीं हटेंगे। ये किसान सोच, मोदी सोच रहा है कि किसान ही है उठ जाएंगे, अपनी हार मान लेंगे, लेकिन ये किसान हार नहीं मानेंगे। ये पहले वाला भोला भाला किसान ही अब ये जाग गया है, अपने कानूनों हक की लड़ाई को लड़ना चाहता है। तो मोदी समझ जा, नहीं तो मामोर तरिया भी समझाना चाहा। हाँ, तो मैं आपके सामने दो विचार प्रस्तुत करना चाहती हूँ जो ये मेरे खुद के नहीं है, मेरे बड़े भाई के हैं। जब देश में एक विधान है, एक संविधान है, एक निशान है, एक चुनाव है और एक ही मार्केट है, तो एक देश में दो मार्केट क्यों चलाई जा रही है? जैसे कि ये फसल क्या करा, अलग अलग रेटों पे ले रहा और क्या कहे कि मैसेज आओगा तो एक फसल बिकेंगी। क्या ये जरूरी नहीं है, क्योंकि किसी के घर इतने बड़े को नहीं कि वो अपनी फसल ने क्या कर ले, उसको रख सके, ठीक है ना। जब किसान ने मोदी के जाने कि नहीं कितना बड़ी समस्याओं से वो करता है किसान। जब किसान ये रात को नहीं पानी देवा है ना तो उसने के बेरा परिवार पे के बीतता है। मेरा खुद का पापा किसान है, तो पापा जब शाम ने जावे तो नहीं हमनू सोचा करा कि नहीं ठीक टाइम पे आ जावा और मौसम की तरफ बार बार देखा है कदे कुछ बारिश हो जा। ये ठंड का मौसम है, ओले और बूंदाबांदी की पूरी वार है, तो हम ये चाहवा कि मोदी ये तीनों कानून काले कानून वापिस ले और अपनी हार मान ले।
बिल्कुल बिल्कुल, आप ये जागरूकता देख सकते हैं महिलाओं के अंदर, क्योंकि पुरुष तो बढ़ चढ़ करके भाग लेने लग रहे हैं, लेकिन टिकरी बॉर्डर की बात करें या फिर सिंघू बॉर्डर की, लगातार वहां पर भी हम महिला शक्ति का जो जोश हम दिखा सकते हैं। लगातार हमारे ग्राउंड मीडिया के ऊपर वीडियो लेकर के आते हैं। भाई गांव निडाना के अंदर इन महिलाओं का भी आप जोश भी देख सकते हैं और जागरूकता भी देख सकते हैं। कह रहे हैं कि बीजेपी सरकार ने जो तीन काले कानून किसान बार बार कह रहे हैं, जब तक उनको वापस नहीं लेंगे तब तक ये विरोध करते रहेंगे सरकार का। क्या कहना चाहेंगे, बीजेपी सरकार बार बार कह रही कि कांग्रेस पार्टी इनको बहका रही है या विपक्ष है वो जानबूझ करके बीजेपी को नीचा दिखाने के लिए ये कार्य कर रहा है?
वो बीजेपी और मोदी आरएसएस ये बिल्कुल बकवास कर रही है।
जी।
असल में उसके ऊपर दबाव तो अंबानी अडानी का है और वो सारा देश गिरवी रख दिया, सारी चीजें बेचते बेचते किसानों की जमीनें पर आ गई।
हम्म। जी।
लेकिन किसान अब सारे जागरूक हो गए। जब क्या किसान खुद कह रहे हैं कि गोदी मीडिया का बिल्कुल बहिष्कार करो, उस मीडिया को नहीं देखो, आप जैसो कि सोशल मीडिया ही है हमारा सहारा।
हम्म।
और ये जब तक ये काले कानून वापस ले ले, नहीं तो मोदी को ये भी कहना चाहूँ हूँ, हिटलर की चाल पे चल रहा है मोदी, यह झुटलर ही है। हिटलर की किस तरह से हुई थी मौत, रूस वाले ने लाल सेना जो थी, लाल झंडे वाले, उसके डर से वो किस तरह से चैम्बर में घुसा और मरा।
बिल्कुल।
और यहाँ तो अपने देश में बहुत सारे झंडे हैं, बहुत रंग के हैं, लाल पीले काले नीले सफेद सभी हैं।
हम्म, हम्म।
तो मोदी उससे भी सबक ले ले, मोदी का क्या हाल होगा ये भी देख ले। और काला कानून वापस तो करना ही पड़ेगा, चाहे कितना भी साल लग जाए। हम सब बिल्कुल।
बिल्कुल, यह आप देख सकते हैं हिटलर जैसी नीतियों से जोड़ा जा रहा है मोदी सरकार को। ये कह रहे हैं कि जिस प्रकार से हिटलर तानाशाही दिखा रहा था, इस प्रकार से नरेंद्र मोदी भी तानाशाही दिखा रहा है, ऐसा कहना इन महिलाओं का। क्या लगता है आपको, क्योंकि इतना विरोध प्रदर्शन हो रहा है, सैकड़ों की संख्या में किसान भी शहीद हो चुके हैं, उसके बावजूद भी सरकार के अभी तक कान पे जूं तक नहीं रहेंगी, क्या लगता है सरकार झुकेगी?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी, जो बीजेपी सरकार है, ऐसी बेशरम सरकार आज तक नहीं हुई है।
जी। हम्म।
उन्नीस सौ बावन में पहला चुनाव हुआ था और आज तक हमने ऐसी कोई सरकार नहीं देखी है।
जी।
लेकिन जो ये बीजेपी सरकार अपनी जिद पे अड़ी हुई है, कहते हैं कि भारत में लोकतंत्र है, लोकतंत्र कहाँ रहा?
हम्म। जी। हम्म।
ताना, तानाशाही हो रही है, तो बीजेपी सरकार अपनी मनमानी कर रही है, ये जनता की आवाज ही नहीं सुनना चाहती। लेकिन आने वाले दो या तीन साल के अंदर जब इलेक्शन होंगे तो इसको मुंह की खानी पड़ेगी और दोबारा ये कभी भी सत्ता में आने की कोशिश नहीं कर सकती। ऐसी जनता इसके साथ बदसलूक करेगी।
बिल्कुल, सरकार यदि झुकने का नाम ले-, नहीं लेती है तो फिर आगे की रणनीति क्या रहेगी?
आगे की रणनीति, हम जनता है, मिल बैठ के पंचायतें चल रही है, आगे बैठ के सोच समझ के करेंगे। जो भी हमारे किसान नेता है वो जो भी सोचेंगे, जो भी कहेंगे, हम उनके अनुसार चलेंगे, हम अकेले नहीं चलेंगे, हम उनके साथ में हैं।
बिल्कुल, क्या कहना चाहेंगे? गठ अच्छा अच्छा चलो, हाँ जी, क्या कहना चाहेंगे?
उधर।
हरियाणा के अंदर भी गठबंधन सरकार है, दुष्यंत सिंह चौटाला है, कहा जा रहा था कि देवीलाल का पोता है, उनकी नीतियों पर चलने वाला, लेकिन उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया, जनता उनसे नाराज है, क्या कहना चाहेंगे?
ये दुष्यंत चौटाला को वोट जनता ने इसलिए दिया था कि ये बीजेपी के खिलाफ एक तरह का जनादेश था उस समय पे, लेकिन दुष्यंत चौटाला जाके उनके साथ सत्ता में बैठ गए और अब कुर्सी से इतना चिपक गए हैं जुनू फेमिको फेविकोल लगा के इनको चिपका रखा है, तो ये कुर्सी तो उतरन का नाम नहीं ले रहे, लेकिन इनका नीचे नीचे सारा जो जनाधार है वो खिसकता जाने लग रहा है। और जो आम जो किसान है जिस जिन्होंने वोट किया था जेजेपी को, वो इससे लगातार दूर जा रहे हैं और आने वाले दिनों में एक भी वोट जेजेपी को नहीं मिलेगा, ऐसी स्थिति पैदा होगी अगर इन्होंने इस्तीफा ना दिया तो। और अगर ये इस्तीफा देते हैं तो सरकार के ऊपर भी एक दबाव पड़ता है। अभी कल का बयान है अजय चौटाला का कि हमारी जेब में है दुष्यंत का इस्तीफा, तो तो तेरी जेब में है तो भाई तू काट के दे दे, ताकि ये जो किसान इतने ज्यादा शहीद हो रहे हैं बॉर्डर के ऊपर, 225 से ज्यादा किसान शहीद हो गए और आज 14 फरवरी का दिन है, आज के दिन 2019 में पुलवामा के अंदर जो हमला हुआ था उसमें 40 से ज्यादा हमारे जवान शहीद हुए थे और उस वो जो शहीद हैं आज हम उनको भी याद करते हैं। और साथ ही साथ ये जो हरियाणा में जो चार पांव पे इसको खड़ा कर रखा है जेजेपी ने बीजेपी को, इनको भी हम कहना चाहते हैं कि आप इस्तीफा दो और इनके ऊपर एक दबाव बनाओ कि ये इन काले कानूनों को वापस ले, ताकि जो हमारे किसान शहीद हुए हैं, हमारे जवान लगातार शहीद होने लग रहे हैं, एक उनकी आत्मा को भी एक शांति मिले। ये कानून वापस होंगे तो निश्चित तौर पे हमारे जो ये शहीद हुए हैं इनकी शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी, ये हम आज कहना चाहते हैं। आज ये हमने महिलाओं की एक किसान महिला पंचायत ये हमने बुलाई है और ये इसी उद्देश्य से बुलाई है क्योंकि जो संसद के अंदर भी जो मोदी बोल रहे हैं कि दहेज के खिलाफ कोई आंदोलन नहीं चला था, तीन तलाक के खिलाफ कोई आंदोलन नहीं चला था, फिर भी ये कानून लेके आए हैं। लेकिन हम उनको कहना चाहते हैं कि वो उन समाज सुधार आंदोलनों को याद कर ले कि सती प्रथा के खिलाफ भी आंदोलन चले थे, दहेज प्रथा के खिलाफ भी आंदोलन चले थे और तीन तलाक के खिलाफ भी आंदोलन चले थे। और ये महिला आंदोलन की बड़ी मांग थी कि जितनी भी ये कुप्रथाएं हैं जो महिलाओं को पीछे धकेलने का काम करती हैं, उन कुप्रथाओं के खिलाफ कानून आए। जो घरों के अंदर हिंसा होती है उसके लिए भी लगातार आंदोलन चले हैं। 20-20 साल तक हमारा जैसा जो संगठन है जनवादी महिला समिति जैसे संगठन, उन्होंने धरने दिए हैं, तब जाके ये कानून बने हैं। ये कोई मोदी सरकार की या कांग्रेस सरकार की देन नहीं है, ये उन आंदोलनों की देन है। तो हम उनको बताना चाहते हैं कि जो ये तीन कानून लेके आए हैं इसकी कहीं से भी कोई मांग नहीं थी। किसान ये चाहते थे कि हमें एमएसपी मिले, वो एमएसपी की गारंटी करने की बजाय
और अध्यादेश लाके बिल्कुल गैर लोकतांत्रिक ढंग से ये कानून लेके आए। तो आज इस किसान महिला पंचायत के माध्यम से हम इसका विरोध कर रहे हैं और गांव-गांव के अंदर ऐसी हम महिला पंचायतें करेंगे। कल हम कैथल में भी ये महिला पंचायत कर रहे हैं। और ये सरकार अगर ये कानून वापस नहीं लेती है तो महिलाएं जो है वो दुगनी संख्या में आगे आएंगी और सरकार को कानून वापस लेने पड़ेंगे, नहीं तो वो याद कर ले हिटलर को।
बिल्कुल।
हिटलर को आत्महत्या करनी पड़ी थी, इसको भी आत्महत्या करने पे मजबूर होना पड़ेगा।
बिल्कुल। तो आप ये तमाम तस्वीरें देख सकते हैं कि यहाँ, यहाँ पर आज जो गांव निडाना जो विधानसभा क्षेत्र जुलाना के अंतर्गत एक गांव आता है, यहाँ पर जो महिला पंचायत आ-, हुई है, इन्होंने एक निर्णय लिया कि जब तक काले कानून बीजेपी सरकार वापस नहीं लेती है तब तक इनका संघर्ष जारी रहेगा। आज 14 फरवरी इन्होंने उन सैनिकों को, उन शहीदों को शहादत दी है, उनको कोटि-कोटि नमन किया है जो पुलवामा आतंकी हमले में जो शहीद हुए थे हमारे देश के नौजवान। तो महिलाओं का ये निर्णय आपने कैसा लगा, आपने ये वीडियो कैसी लगी, आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। नारे लगाओ जी, भाई लगाओ किसान आंदोलन के नारे।
नहीं,
एक मिनट, एक मिनट जी।
महिला किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। महिला किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। बीजेपी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। बीजेपी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। नारी शक्ति जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। नारी शक्ति जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। महिला
पुलवामा के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
पुलवामा के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
किसान आंदोलन के शहीद अमर रहे,
अमर रहे, अमर रहे।
शहीदों तेरे सपनों को
मंजिल तक ले जाएंगे।
शहीदों तेरे सपनों को
मंजिल तक ले जाएंगे।
बिल्कुल। तो ये एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। आपने ये वीडियो कैसी लगी, आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि महिला शक्ति जो किसान शक्ति यहाँ पर आप देख सकते हैं, महिलाएं भी कंधे से कंधा मिला करके तैयार है किसानों के साथ, पहले दिन से ही खड़ी हैं। और आज फिर देख सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर भी महिलाएं जागरूक हो चुकी है। आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ग्राउंड मीडिया के लिए विधानसभा क्षेत्र जुलाना से अपने कैमरामैन सहयोगी इंतजार के साथ मैं अजय भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।